देश में कोरुना के चलते हलात बेकाबू होने लगे हैं राश्ट्रिय राजधानी दिल्ली में भी कोरुना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं बीते 24 गंटे में कोरुना के 19,486 नई के सामने आए इसके अलावा 141 लोगों की मौत हो गई देश में कोरुना के मामलों की बात करें तो शुक्रवार को केंद्रिय स्वास से मंतराले की तरफ से जारी आकडों के मताबिक देश में कोरुना के कुल 2,17,353 के सामने आए हैं जिबकी 1,185 लोगों की मौत होई है बीजे 24 गंटे में कोरुना के 2,17,353 नए मामले सामने आए हैं वही इसी अवदी में कुल 1,185 लोगों की मौत हुई है देश में कोरुना के अब तक कुल 1,42,91,970 मामले सामने आए हैं इस समय देश में कुल 15,69,743 एक्टिफ केस हैं कोरुना के कारण अब तक 1,74,308 लोग जान गवा चुके हैं कनौट प्लेस में पसरा सन्नाटा राज़ानी दिल्ली में कोरुना के बढ़ते मामलों के बीच आपसी वीकेंड लॉक्डाउन की शिरुवात हो चुकी है सुबह से ही दिल्ली का दिल कहे जाने वाले कनौट प्लेस में सन्नाटा पसरा हुआ है सुबह के दिल्ली पुलिस के जवान और CRPF के जवान सरकों पर चेकिंग और पेट्रॉलिंग करते नज़र आए अमूमन विकेंड के दो दिन कनौट प्लेस में सुबह ही लोगों की अच्छी खासी भीर देखने को मिलती थी लेकिन विकेंड लॉक्डाउन के चलते कनौट प्लेस में सुबह के वक्त सरके खाली नज़र आई सरकार की ओर से जारी किये गए आदेश में जरूरी सिवाओं से जुरे लोगों को ही बाहर निकलने की इजासत दी गई है दिल्ली में वीकेंड कर्फ्यू शुरू हलाकि दिल्ली मेट्रो बस ओजो टैक्सी जैसे सार्वजिनिक परिवाहन सुविधाएं अपने तै समय से चलेंगी लेकिन उनमें केवल उन्हें ही आने जाने की अनुमती होगी जिने नाइट कर्फ्यू के दौरान आने जाने की अनुमती मिली है कोरोना वाइरस और वैक्सिन से जुरी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहे हमारे चानल के साथ